आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरे नाम इसे दान तक नहीं हो तरी श्टडी आईक्यो पर आपका बहुत-बहुत सबागत है मुझे पता है दोस्तों ये लेक्षर लेट आ रहा है लेकिना जम जस्टिस एस मुर्लीधर की बात करने वाले 58 वर्ष के हैं 62 वर्ष में इनका रिटायर्मेंट होगा 2023 में ये रिटायर होंगे जस्टिस एस मुर्लीधर घरगर का नाम बन चुके है दिल्ली दंगे हुए बहुत-ध़ुत दंगे दोस्तों इतने लोगों की जाने गई Justice S. मुरलिधर का एक जबरदस्थ decision आया था गजब का इन्होंने एक decision दिया था ठीक है लेकिन इससे पहले ये कुछ कर पाते इनका transfer हो गया अब इस पे बहुत ज़दा politics होई है और अभी भी हो रही है अब तो अला कि मामला चांत हो गया है तो दोस्तों इस मामले की हम बात करेंगे मैंने इनकी farewell speech सुनी थी चार दिन पहले सुनी क्या थी मतलब पढ़ी थी वो इतना जबरदस्थ था बिल्कुल मतलब ऐसा मेरे पे असर हुआ कि मैंने सोचा कि Justice S. मुरलिधर की बायाग्राफिय में पहले क्यों नहीं लाया ऐसा मुझ में असर कि उस speech के कुछ अंश मैं आपके सामने लेके आया हूँ इसमें हम बात करेंगे और साती जात एस मुरलिधर की बायाग्राफिय भी देखेंगे इनको अपने पढ़ी तगले फैसलों के लिए जाना जाता है दबंग जजज है यहां तक कि इनके ट्रांसफर के लिए ऐसा बहुत कम होता है कि वकील जो हो हरताल कर देते हैं जब इनका ट्रांसफर तेह हुआ था कि इनको ट्रांसफर कर दिया जाएगा यह 12 फरवरी को ही कॉलेजियम ने तेह कर दिया था और उनके important फैसलों को, यह आप देख सकते हैं, दोस्तों यह जब farewell हुई, कितना जादा इनको respect दी गई, और यह जो पूरा का पूरा hall है, यह तालियों की गड़गड़ा हट से गूझ उठा, ओवेशन इनको बहुत जादा मिली जब यह बोल रहे थे, तो यह आकरी नजारा अब इनको transfer कर दिया गया है, तो हम justice S.Murlidhar के बारे में जानेंगे, student score econnect मेरा facebook page है, सिद्धान तक नहीं होतरी के नाम से, मेरी facebook profile है, दोनों ही जगा प्रेचर की PDF ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं, study IQ के tablet और open drive को से सहरे exams के लिए आते हैं, आप इन numbers पे call करिए, website visit and happy holy to all of you, अच्छे से holy खेलिएगा, और थोड़ा सा safe रहिएगा, साथी साथ अगर आप कहीं जा रहे हैं, तो थोड़ा सा safely drive करिएगा, ठीक है ना, तो बस तेवहार का season है, enjoy करिए, आप मुझे Twitter पे भी follow कर सकते हैं, ये रही मेरी ID, तो दोस्तों वैसे तो इनके जीवन के बारे में जादा information जो है वो available नहीं है, लेकिन जो है मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए, 1984 में ये as an advocate चिन्डई में इन्होंने practice करने शुरू की, ठीक है, 1984 में, तो इनका जो legal career है, वो 1984 में शुरू हुआ, उसके बाद हम देखते हैं, कि 1987 में ये Supreme Court और Delhi High Court चले गए, गैस tragedy पे मेरा पूरे separate lecture है, आप देख लीजेगा, और भोपाल गैस tragedy के जो पीडित थे, उनका case लड़ा Justice S. मुरलीधर ने, और कोई fees नहीं ली, कोई भी fees नहीं ली, अगर कहीं पे दंगा हो रहा है, minorities पे अटाक हो रहा है, तो Justice S. मुरलीधर हमेशा आगे रहेंगे, कानून के हिसाब से फैसला देते हैं, ठीक है, तो 1984 में सिख दंगे हुए, और सज्जन कुमार को 2018 में सजा हुई उम्र कैद, उसमें जो बेंच थी, उसमें Justice S. मुरलीधर भी शामिल थे, Justice S. मुरलीधर ने उम्र कैद दी है, सज्जन कुमार को तो आप देख लीजे, कितना तगडा रुक है, और अभी जब 2020 में, अभी फरवरी के लास्ट में जब दिल्ली में दंगे हुए, तब इन्होंने बोला था, ये statement दिया था, ये अपने decision में बताया था, हम दिल्ली का सिख दंगो जैसा हाल नहीं होने देंगे, इससे पहले कुछ कारवाई कर पाते, सरका के लिए ही नर्मदा बचाओ, अंदोलन पे तो फैसला नहीं दिया था, वो तो पूरा movement है, जो कि मेधा पाटकर जो है, वो 20 साल से चला रही है, आप पूरा lecture देख लीजेगा, जो डैम बनाए जा रहे हैं दोस्तों, तो वहाँ पे बहुत सारे लोगों को विस्थापित कि ठीक है न, कहीं और भिजना पड़ेगा न, रहने के लिए, लेकिन सरकार ये करने में नाकामियाब रही है, तो यहाँ पे जस्टिस S. मुरलीधर ने जो डैम्स बन रहे हैं और जो लोगों को अपना अश्याना नहीं मिल रहा है, उस पे भी इन्होंने फैसला सुनाया है, ठीक है, और 2003 में डेली उनिवस्टी ने इनको PhD भी अवाड की, PhD भी कर रहे थे तो अब डॉक्टर S. मुरलीधर हो गई है, ठीक है, काउंसिल भी रहे हैं ये, National Human Rights Commission और Election Commission of India और Part-Time Member of Law Commission भी रहे हैं ये, 2006 में इनको दिल्ली High Court का जज़ बनाया गया, और तब से ये दिल्ली High Court में हैं, 15 सालों से ये डेली High Court में काम कर रहे हैं, और 2009 का जो बहुत ही पेमस डिसीजन, LGBT है ना, यहां पे जो समलांगिक्ता है, वो कोई क्राइम नहीं है, ये भी Justice S. मुरलीधर ने बताया था, जब ये फैसला आया था 2009 में, है ना, जो होमो सेक्शुलिटी उस समें एक कोई होमो सेक्शुल है, या कोई लेस्बियन है, या फूर कोई ये है, LGBT पे बहुत है इंपॉर्टन फैसला था, ठीक है, और फिर यही continue रहा, उसके बाद दोस्तों हम ये देखते हैं, कि इनके फैसले तो बहुत ही बढ़ी आ रहे, लेकिन अभी क्या हुआ, अब हम सिलसलेवार से चीजों को देखते हैं, अभी हुआ ये कि दिल्ली में दंगे भडग गए, आपको पता ही है, तो हम यहाँ पे देखते हैं, 25 और 26 फरवरी ये दो बहुत इंपॉर्टन दिन थे, यहाँ पे दो पेटिशन आई इनके सामने, ठीक है, दो पेटिशन आई, एक हर्षमंंदार पताजी थे और सुरूर मंदार जो है, वो बेटी है, तो दोनों की पेटिशन आई, शुरूर मंदार की पेटिशन में यह लिखा था, कि जो मुस्तफवाबाद में प्रोबलमस हो रही है, दंगे हो रही है, उनको कंट्रोल करना चाहिए, कुछ गरबड हो र रहे हैं उनके ऊपर कारवाई हो और ये सुभा की बात है दोस्तों ये लगबग लगबग सुभा के 12 बच के 40 मिनट पे दूसरी पेटिशन आई थी तो यहां पर रात में ही रात में रात में फैसले दिये दिन 2400 गंटे जस्टिस एस मुर्लिधर काम कर रहे थे जब दंगे हो रहे थे तो रात में घर पे ही बेंच लगाई गई एक्चुली हुआ क्या कि डेली हाई कोड के थर्ड सीनियर मुस्त जज्ज है ठीक है जस्टिस एस मुर्लिधर तो आम तोर पे जब कोई पेटिशन आती है तो वो सबसे सीनियर मुस्त जज्ज के पास जाती है अब सीनियर मुस्त जज्ज कौन है डिन पटेल सबसे सीनियर है ये डेली हाई कोड पे ये थे चुट्टी पे ठीक है तो जो सिश्टानी थे दूसरे सिनियर मोस्ट उन्होंने जस्टिस S. मुरलीधर को काम करने को दिया कि आप देखिये ये केस तो जस्टिस S. मुरलीधर ने रात में ही अपने घर में ही दरबार लगा दिया और वहाँ पे सुनवाई शुरू हो गई तब हम देखते हैं दोस्तों कि फिर इसको ये बोला गया 26 फरवरी को जब शुरू है तब यहां पे दिल्ली पुलिस की क्लास लगा दी जस्टिस S. मुरलीधर ने तो यहां पे जो सॉलिसेटर जनरल थे वो आयर कोट में हाजर हुए तो Justice S. मुर्लिधर ने बोला कि क्या आपने hate speech सुनी है तो यहाँ पर बोला, उन्होंने कहा कि नहीं सुनी है, हमको ऐसा कुछ पुलिस आपने, पुलिस का भी यतरकत था जिन्होंने hate speech दी है प्रवेच वर्मा हो गए और इदर अनुराग ठाकूर हो गए कपल मिच्रा इन सब के खिलाफ FIR रेजिस्टर करो यह बोला यहाँ पे Justice S. मुरली धर अब दोस्तों हम यह देखते हैं कि यह बोल तो दिया लेकिन उसके बाद शाम को ही हम देखते हैं कि यहाँ पे तर्क क्याज दिये जा रहे हैं एक तो यही दिया जा रहा है क्योंकि यह सब आपको पते है यह ruling party से हैं ठीक है अब ruling party ने जानबूच के ऐसा कि एक तर्क तो यह दिया जा रहे है दूसरा तर्क कि यह है ruling party यह कह रहे है रवी शंकर प्रसाथ का यह कहना है जो कि law minister है उन्होंने बला कि हमने कुछ नहीं किया क्यों नहीं किया 12 फरवरी को ही दोस्तों इनके transfer को decide कर दिया गया था collegeum, collegeum system होता है जो कि 5 judges का group होता है ठीक है और उसको senior most judge जो कि एसे बोब्डे है वो head करते हैं तो collegeum क्या करता है जो judges के appointment होते हैं जो judges के transfer होते हैं उसको देखता है समझ रहे हैं तो यह 12 फरवरी को ही collegeum ने decide कर दिया था कि अब इनके transfer की घड़ी आ गई है अब जब यह चीज हुई तो 20 फरवरी को फिर बकायदा बार association हर्ताल कर दी इनको court में दोस्तो your lordship my lord बोला जाता है इतनी ज़्यादा इजद दी जाती है तो आप समझ सकते होंगे कि justice मुरली धर का stature कितना बड़ा है कितने respected judge है यह ठीक है तो यहाँ पे तरक यही दिया जा रहा है कि इनके transfer तो 12 फरवरी से दंगों से पहली कर दिया गया था हमने जो खाली notification जारी किया है तो इस पे politics जारी है दोस्तों हम politics पे तो इतना नहीं जाएंगे लेकिन justice S. मुरली धर का जो काम है वो कमाल का है ठीक है तो यह चीज है अब यह कुछ important आप देख लीजे दोस्तों ठीक है जो इनके judgments है और आपको बता दूँ कि जितनी भी mass killings हो द दंगे हुए है उसमें तो justice S. मुरली धर का बहुती जादा सक्त रुख होता है जापे minorities को target किया जाता है ठीक है तो यह सब कुछ इन्होंने बकायदा जो सज्जन कुमार को जब इन्होंने इंडिक्ट किया था तो justice मुरली धर ने यह लिखा था यह familiar pattern है 1993 में गुजरात मे 2002 में कंदा मल उडिसा में मुजफर नगर यूपी में यह पूरा यह 2018 का दोस्तों statement है मनलब इनका judgment है जो लिखा था statement बोल रहा हूं I'm sorry ठीक है इन्होंने यह चीज लिखी थी यह बताया था अपने judgment पे यह चीज उंक्लूड की थी यह minorities को target किया जा रहा है attacks किया जा रहा ह और politically यह सब involved है यह सब नहीं होना चाहिए है और जो यह criminal से responsible है यह सब एक political patronage enjoy करते जाहिर सी बात है दंगे कंट्रोल करने में टाइम नहीं लगता दोस्तों देखिए आप देखिए चार दिन बाद यही जो दिल्ली के दंगे थे यही आसानी से कंट्रोल कर लिए गए कु अगर वो बीस मिनट से जादा चल रहा है इसका मतलब वो और्गनाइजड है ठीक है तो पुलिस सब कुछ कंट्रोल कर सकती है सी टू के लॉडर दो जो भी दंगा करे लूटे खसोटे मारे मारो से दंगायों से थोड़ी न कोई sympathy होनी चाहिए हाला कि इसमें भी यह बहुत दंगों में जान जारी होती है दंगाई जो है वो मार रहे होता है दिल्ली दंगों में तो जान गे ना मकाइदा तो यहां पे तो शूटिंग ओर्डर इसुई करने चाहिए थे ठीक है तो यह सारे दंगे कंट्रोल आसानी से हो सकते हैं अब कितने लोगों की दुकाने जल दोस्तों इसमें हिंदू-मुसलिम दंगाईयों का कोई धरम थोड़ी ना होता है तो हिंदू-मुसलिम कुछ भी हो सकता है कितने लोगों की जाने जल गई 25-25-20 साल से लोग बिजनेस कर रहे थे उनकी दुकाने जल गई सब बरबाद हो गया और लूटके ले गए लूटक ठीक है तो यह चीज थी अब दोस्तों हम स्पीच की बात करते हैं ठीक है कुछ इंपॉर्टेंट अंश मैं लेके आया हूँ इंपॉर्टेंट पार्ट स्पीच के मैं लेके आया हूँ स्पीच इन उनकी चार दिन पहले जब इनकी फियरवेल स्पीच दी तो कमाल की थी ठीक है यहाँ पर बताते है 1987 का वक्त की बात करते हैं कि जब जी रामस्वामी ठीक है जो एडिशनल सॉलिशेटर जनरल थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के उन्होंने मुझे ऐसा जू जूनियर रखेगा जूनियर का काम होता है जो केसे आते हैं वो डारेक्टिस सीनियर के पास नहीं आते हैं उनकी पकायता टीम होती है उस टीम में आप भी हो सकते हैं तो आप देखेंगे सबूत इखटा करेंगे जाएंगे बात करेंगे इन्वेस्टिकेशन करेंगे और उ ठीक है तो ये चीज है उसके बाद दोस्तों अपने ट्रांसफर की भी बात करते हैं ये कि जब ट्रांसफर आया मैं अपने चेंबर बेटा हुआ तो और उसी दिन दोस्तों मेरा जो मेरी जो डॉग है सकी मेरा जो लेबरडॉर है जो हमारी फैमिली से बहुत टाइम तक रहा अपने फैमिली की भी बात करते हैं ये ठीक है अमारी फैमिली के साथ बहुत ज़ाधा समय थक रहा है उस समय वो भी उसका भी देहान थो गया था जो मेरी डॉगी थी है ना और फिर मुझे पता चला की मेरा ट्रांसफर हो गया तो ये ब्लो था एक तरीक से अलाकि ये तो लोगों को भी आपकी आदत पढ़ जाती है, ठीक है? तो ये चीज है, फिर लोगों की बात करते हैं कि किन-किन लोगों ने मेरी help की और बहुत कभी-कभी problems होती थी, वहाँ पर मुझे सही direction दिखाया, backup support रहा, 1200 employee काम करते है, court में उनका बहुत अच्छा support था मुझे, और मैं स करना पड़ता है, अगर आप बार में हैं, तब आप high level के advocate हैं, आप केस लड़ सकते हैं, सिर्फ ऐसा नहीं कि लोगों की degree लिए और आप advocate हो गए, ठीक है? तो ये चीज है, उसके बाद जो senior, young, non senior, ये जितने भी है, सब ने मेरी बहुत जाद रिस्पेक्ट किये, ये भी add करते हैं, ठीक है? तो ये चीज है, उसके बाद दोस्तों, एक दो चीज ये quote करते हैं, ठीक है? वो मैं आपको बताना चाओंगा, है ना? यहाँ पे ये बताते हैं कि quote जो है, वो जैसा हमारा भारत है, ये बताने की कोशिश करते हैं, वही describe करता है, quote का culture जो है, यहाँ पे ह यहाँ पे जो keyword है, वो है fraternity, क्या बात है, क्या बात है? fraternity, आप इनकी पूरी speech पढ़िएगा, मैं आपको बोल रहा हूँ, मज़ा आ जाईगी आपको, fraternity है keyword, जैसा बाबा साहिब अमेटकर ने बोला था, without fraternity, equality and liberty would be no deeper than courts of pain, क्या बात है, है ना? तो fraternity के बिना ना equality है, न liberty है, ठीक है? तो court में काम करना है, तो fraternity तो चाहिए, भाई चारा जिसको बोलते हैं, group of people जो common interest share करते हैं, अगर dictionary के हिसाब से बात करें, है ना? लोगों में कैसा संबाद, दोस्ती कैसी है, equality है, तो यह सब fraternity के अंदर आता है, एक तरीके से भाई चारा, जिसको ओम बोलते है, तो उसके बिना ना equality है, ना liberty है, अगर हम as a group अच्छे से हैं, एक दूसरे को cooperate कर रहें, तब ही तो equality और liberty रहेगी ना, तो यह चीज़ है, उसके बात दोस्तों, यहाँ पे constitutional values की भी बात करते हैं, ठीक है? क्या है वो constitutional value? एक कोई advocate है, कोई decision है, जो judge दे रहा है, constitutional values, समव non-discrimination, निश्पक्षता, बरकरार रहनी चाहिए, किसी भी decision में, dignity, maintain रहनी चाहिए, untouchability, ठीक है, plurality, यह सब हमारे समविधान में है, और इसी को ही constitutional values बोला जाता है, ठीक है, कि हर किसी को equality treat करो, हमारी जो judiciary है दोस्तों, कमाल, बहुत ही मतलब कितनी respect हम करें, है ना, कितनी respect करें, कि यहाँ पर हर किसी को rights है, हर किसी को यहाँ पर ऐसे ही फैसला नहीं दिया जाता है, बनाना republic नहीं है हम लोग, यहाँ तक कि एक criminal को भी proof करने का पूरा मौका दिया जाता है, कि कहीं उसको गलत तो बंद नहीं कर दिया, तो यह चीज है, उसके बाद यहाँ पर एक meditative और meditative ठीक है यह दो act of judging होने चाहिए ठीक है ना यह जो space है the act of judging है वो meditative or meditative meditative होनी चाहिए अब यह meditative और meditative का क्या मतलब है meditative का justice as Muralidhar के लिए मतलब है दो principle एक तो गांधियन तालिस्मान ठीक है गांधी जी की जो philosophy गांधी जी जो कमाल का किया काम किया कि जो weakest person है उसको rights दो कम से कम उसकी rights को honor करो वो देखो जो last line में गांधी जी बोलते ना जो last line में सबसे last में खड़ा है देखो equal है कि ने उसको सही से treat किया जा रहा है कि ने उसको इंसाफ मिल रहा है कि नहीं उसको न्याय मिल रहा है कि नहीं और दूसरा अमेटकर adoption जो constitutional morality था है ना कि constitutional values हो नहीं चाहिए और बाकी जो दूसरा है meditative primary function of the judging जो dispute resolution होता है उसमें भी निश्वक्षिता ठीक है तो ये सारी चीज़े अपनी speech में add की तब ही speech जो है वो बहुत हाई value speech है मुझे तो मतलब दो-तीन बार मैंने पड़ा और कमाल का बहुत कुछ आप इससे ले सकते हैं उसके बाद neutrality और impartiality इसके बीच में भी difference बताते हैं है ना impartiality जो है और neutrality जो है यह दो होने ही चाहिए जब भी कोई judge है या कोई advocate है यह दो principle तो guiding principle होते हैं कि आप neutral रही है और impartial रही है लिजे कोई judge जो है वो किसी community का है और उसी community का इंसान न्याय मांगने आ रहा है तो उसको impartial रहना चाहिए ऐसा नहीं है कि वो उस community का है तो रियायत दे दे नहीं सबूतों के अधार पर फैसला करो साथी साथ दोस्तों ये और बोलते हैं कि जो weeks है ठीक है जो कमजोर है उनको तो न्याय देना ही चाहिए क्योंकि जो कमजोर होता है दोस्तों जो लोग घरीब होते हैं अब उनको जादा कानून नहीं पता रहता जो पढ़े लिखे नहीं उनको भी कानून नहीं पता रहता तो अक्सर क्या होता है कि बहुत उनको मतलब exploit किया जाता है नियाए भी नहीं मिलता तो ये चीज नहीं होनी चाहिए जो weaker section उसको तो नियाए मिलना ही चाहिए और फिर add करते है last में कि judging जो है वो बहुत आसान टास्क नहीं है ठीक है हमको daily negative emotion से deal करना पड़ता है anxiousness से deal करना पड़ता है frustration से deal करना पड़ता है लेकिन ये judge के ओपरें सब को कैसे deal करें क्योंकि एक चीज तो सच बात है न कि independent judiciary is the backbone of democracy तो इसी पे ही मैं ये lecture कदम करना चाहूंगा आप इनकी speech जरूर पढ़िएगा खुछ रही है परते रिए देसे सिद्धान तक नहीं होतरी signing on